अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, deeba tabassum का नॉवल koi Charagar Ho का पार्ट 14। So let's get started. Daniyal Ainul Saba को छोड़ने हवेली जा रहा था और ऐनुल सबा गाड़ी की विंड स्क्रीन से बाहर देखती अपने आंसू छुपाने की तगोदो में हलकान हो रही थी। उससे कौन कौन सी चीज़ रुला रही थी वो क्या क्या पता थी। हर रास्ते हर मोड़ पर तन्हा थी वो और सब समझते थे उसे ज़रूरत नहीं किसी की। अगर असफंद यार अपना जुर्म कबूल कर लेता है तो कम से कम ये केस तो ख़त्म होगा। मीडिया के प्रेशर ने तंग कर दिया है यार, रिलैक्स होने को तरस गए हैं। वो ऊंचे नीचे रास्तों पर गाड़ी चलाता बोला, ऐनुल सबा तुमसे बात कर रहा हूँ, बाहर क्या देख रही हो? अंधेरा। ऐनुल सबा ने अब भी उसकी जानिब नहीं देखा। अंधेरे में क्या देख रही हो? कुछ नजर नहीं आ रहा, दूर तक नजर को सियाही ही सियाही नजर आ रही है। वो खोई खोई सी कह रही थी। मुझे लगता है तुम बहुत डिस्टर्ब हो, तुम्हें रेस्ट की ज़रूरत है। अभी जाते साथ तुम्हें बहुत कुछ सुनने को मिलेगा, मगर तुमने अपने आप को कूल रखना है और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो बताना मुझे। दानियल ने कार रोकी, हवेली आ चुकी थी। सब बहुत जल्द ठीक हो जाएगा और शुक्र है हम रस्म से पहले पहुंच चुके थे, वरना सबसे पहले मैं तुम्हारी उंगली से अंगूठी उतार कर फेंकता। वो उसकी हाली उंगलियां देखकर मजाक कर गया, मगर ऐनुल सबा का तो दिल चीर दिया था उसकी बात ने। नकली मंगनी पर तुम इतनी प्यारी लग रही हो, असली पर कितनी खूबसूरत लगोगी, I can't imagine. वो अपनी ही धुन में बोले जा रहा था। ऐनुल सबा के गले में आंसुओं का गोला सा अटक गया था। गुड नाइट। उसकी जानिब का दरवाज़ा खोलते वो अलविदाई मुस्कुराहट सजाते बोला। ऐनुल सबा गाड़ी से उतर गई। उसे हवेली के अंदर दाखिल होता देखकर उसने कार रिवर्स कर ली। वो घेरदार फ्रॉक को एक हाथ से संभालती लॉन से अंदर जाने लगी थी जब सरदार बदरुज़्ज़मान सामने आ खड़े हुए। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अंदर दाखिल होने की? वो ऐनुल सबा पर धाड़े। ऐनुल सबा पहले ही टूट फूट का शिकार थी, फिलफोर कोई जवाब देने से बेहतर था खामोश रहती। किस जुर्म का बदला लिया है तुमने हमारे बेटे से? वो एक बार फिर गुर्राए। आपको एसएचओ ने बता दिया होगा कि आपका बेटा कितना पाकबाज है। अब की बार ऐनुल सबा ने भी लब खोले, मगर बोली नॉर्मल आवाज में थी, मेरा बेटा किसी का कत्ल नहीं कर सकता। मैं मान ही नहीं सकता कि असफंद यार ने इतना घिनौना जुर्म किया है। उनके लहजे में बेटे के लिए भरपूर एतमाद था। आपके ना मानने से क्या होगा? ऐनुल सबा बोलते हुए उनके बाजू से निकलकर अंदर जाने लगी तो उनका बाजू उनकी तो उसका बाजू उनकी फौलादी गिरफ्त में जकड़ा गया। ऐनुल सबा को अपनी हड्डियां टूटती महसूस हुई। एक सर्द निगाह उसके चेहरे पर डालकर उन्होंने उसे पीछे धकेला। वो दूर जाकर औंधे मुंह गिरी, चूड़ियां टूट कर पूरे लॉन में बिखर गई। नेकलेस भी टूट कर गिर गया। ऐनुल सबा ने अंधेरे में अपनी छलनी कोहनी देखी। लॉन में लगे बल्ब रोशन थे, मगर ऐनुल सबा की आंखों के आगे अंधेरा छा गया। तुम्हारा बाप दफा हो चुका है यहाँ से। तुम्हें अगर अपनी जान प्यारी है तो वो रहा बाहर का रास्ता, एक मिनट से पहले निकलो यहाँ से। वो उसकी इतनी तजलील करेंगे ऐनुल सबा सोच भी नहीं सकती थी। ये हवेली जितनी आपकी है उतनी मेरी भी है, बल्कि आपसे ज्यादा हिस्सा है मेरा। ये मेरे बाप, मेरे शौहर का घर है। आप कौन होते हैं मुझे यहाँ से निकालने वाले? ऐनुल सबा भी अपनी जगह से खड़ी होकर चीख कर बोली। उसके आंसू भी निकल चुके थे। वो उस रिश्ते का हवाला दे रही थी जिसके लिए उस पर जबर किया गया था, जिससे उसके दिल, ज़हन, हालात किसी ने कबूल नहीं किया था। तुम्हारे बाप को हम निकाल चुके हैं तो तुम कौन होती हो हक जताने वाली? और कौन सा शौहर जिसे पूरी बरादरी के सामने जलील किया तुमने, जिसे खुद जेल पहुंचा कर आई हो वो शौहर? उनके सवाल पर ऐनुल सबा ने अपनी भीगी आंखें साफ की। वो मुजरिम है मलीहा का, इस मुआशरे का। वो जिस सजा का मुस्तहिक था मैंने वही दी है उससे। हमसे बहस ना करो और निकलो यहाँ से। वो धाड़े। अनिया बाबा साई को रोके। इस वक्त वो कहाँ जाएगी? गुलजरीन अनिया के घुटने पर हाथ रखते नीचे बैठकर बोली, बकवास बंद कर, मेरा बस चले तो खड़े खड़े इसे गोली मार दूं। वो पश्तों में नफरत और हकारत से बोली। गुलजरीन रोने लगी। इतनी हिम्मत नहीं थी कि बाप को रोक सकती। तुम ऐसे नहीं मानोगी। वो आगे बढ़े और ऐनुल सबा को बाजू से पकड़कर घसीटते हुए बाहर ले जाने लगे। छोड़े मुझे, आप मेरे साथ ऐसे नहीं कर सकते। ये सब असफंदयार खुद मेरे नाम कर चुका है, मैं अदालत जाऊंगी। ऐनुल सबा की बात बीच में रही थी जब वो रुके और उसकी जानिब देखकर बोले, वो फैसला जिरगे का था जब, मगर जब तुम लोग जिरगे को ही नहीं मानते तो इस फैसले की क्या औकात है? कोई कानूनी कागजात हैं तुम्हारे पास? उनके सवालों के ऐनुल सबा के पास कोई जवाब नहीं थे। उन्हें नहीं पता था कि परवेज़ खान उसके साथ ऐसा करेंगे। उन्होंने उसे धोखे में रखा, जायदाद भी उसके नाम नहीं करवाई और मंगनी के धोखे में निकाह करवा दिया। जब अपने ही दगा दे जाएं तो इंसान गिला किससे करे, किसके गले लगकर बैन करे, किससे शिकवा करे, किसके सामने आंसू बहाए। ऐनुल सबा को इसी तरह घसीटते बड़े गेट से बाहर धक्का दे दिया। वो अपना वजन संभाल सकती थी, मगर परवेज आज एक बार फिर अपनी बेटी को बुरी तरह तोड़ दिया था। वो गुठरी बनी गिरी पड़ी थी। सर उठाकर अंधेरे आसमान को देखा और फूट फूट कर रो दी। वक्त गवा था वो जब भी रोई थी अपनों के जख्म देने पर, जब भी बिखरी थी परवेज खान की अदम तवज्जोगी पर। गुलजरीन ने उसके आते साथ मुस्का बेगम को मैसेज कर दिया था कि वो हवेली आ चुकी है, मगर खदशा ये था कि वो बाहर इंतज़ार करने के बजाय कहीं चली ना जाए। अपने कपड़े झाड़ कर ऐनुल सबा खड़ी हुई। उसका सेलफोन भी हाथ से छूट कर गिर पड़ा था। इस वक्त वो दानियाल को कॉल भी नहीं कर सकती। जो भी था उन सब का रहने का अपना एहतमाम था। इतने मर्दों के दरमियान रहना, वो बोल्ड थी, बेगैरत या बेशर्म नहीं। इससे बेहतर हवेली के दरवाजे पर रात गुजारना था। सोच सोच कर उसका दिमाग फटा जा रहा था कि परवेज़ खान उससे लिए बगैर चले गए। क्या वो वाकई ही उनकी बेटी है?
उसने सुन रखा था कि उनका खानदान औरतों के मामले में बहुत गैरत वाला है। ये थी उनकी गैरत। अंधेरी रात में उसे सड़क पर फेंक दिया था, ना उसके हुलिये का ख्याल किया था, ना उससे जुड़े रिश्ते का। रात के पहर यहाँ सर्दी पड़ना शुरू हो जाती थी। ऐनुल सबा को भी मौसम सर्द लग रहा था। एक तरफ दीवार के साथ खड़ी वो खौफजदा भी थी और डरी हुई भी। रात यहाँ कैसे गुजरती? दानियाल को कॉल करती हूँ, उसने सोचा गांव में किसी के घर चली जाती हूँ। उसे दूसरा ऑप्शन बेहतर लगा। अभी कदम उठाया ही था कि एक बाइक उसके पास आकर रुकी। हेडलाइट्स की रोशनी ने ऐनुल सबा को आंखें चुंधियाने पर मजबूर कर दिया। हाथ आंखों के आगे कर लिया। ऐनुल सबा बैठो। वो परवेज खान थे, जज्बात से आरी लबो लहजे में मुखातिब थे। बैठो। अब की बार वो जोर से बोले तो ऐनुल सबा अपनी घेरदार भारी फ्रॉक और लंबा चूड़ा लंबा चौड़ा दुपट्टा बामुश्किल संभालती बैठी। पहली मर्तबा बाइक पर बैठी थी। उसने परवेज खान को कंधे से थाम लिया। एक झटके से बाइक स्टार्ट हुई। ऐनुल सबा ने बेख्तियार आंखें मीचे अल्लाह का नाम लिया। भाई कोई खातिर मदारत की है हमारे सरदार साहब की? आफ्टर ऑल बदरुज़्ज़मान खान के सपूत हैं। जेल के पास खड़े हवलदार से बोलता वो अंदर मौजूद असफंदियार को सुना रहा था, जो चबूतरे पर सीधा लेटा था। एक बाजू आंखों पर रखा था और एक टांग नीचे लटका रखी थी। सर खाना दिया था मगर मना कर दिया जी, हवलदार ने जवाब दिया। इंस्पेक्टर हैदर ने हाथ के इशारे से उसे जाने का कहा। तो क्या फैसला किया है तुमने? जुबान खोलनी है या हमारा दम हम देखना है? उसका बाजू स्टिक की मदद से आंखों से हटाते वो धमकाने वाले अंदाज में बोला। असफंदियार खामोशी से दोबारा बाजू रखकर लेट गया। हैदर ने अब की बार स्टिक उसकी थोड़ी पर रखकर जोर से चेहरा ऊंचा किया। असफंदियार को कोफ्त होने लगी। वो समझ रहा था कि इंस्पेक्टर हैदर उसे तैश दिलाने की कोशिश कर रहा है ताकि वो जवाबी हमला करे और केस मजीद पेचीदा हो जाए। असफंदियार को इस वक्त जोश से नहीं होश से काम लेना था। कानूनी इदारों की पकड़ में अच्छे अच्छे बेबस हो जाते हैं। उठकर बैठो, हुक्म छाड़ा। असफंदियार सीधा होकर बैठ गया। दोनों हाथों की उंगलियां एक दूसरे में फंसा रखी थी। वो दिखने में इंस्पेक्टर हैदर से ज्यादा ताकतवर लगता था कि अगर उसकी एक पड़ जाती तो इंस्पेक्टर हैदर भी हिल ना सकता, मगर वो मजबूर था। एक पुलिस ऑफिसर पर हाथ उठाने की हमाकत नहीं कर सकता था। ये कोई बॉलीवुड की फिल्म नहीं थी कि वो तफ्तीशी सेल में पुलिस वाले को सर्फ एक्सल से धोने लग जाता। शिबी कहाँ है? मुझे नहीं मालूम। झूठ मत बोलो, इंस्पेक्टर हैदर धाड़ा। असफंदियार की बेनियाजी उसका खून खौला रही थी। वो खामोश रहा। अपने इलाके पर राज करके तुम सरदारों का दिल नहीं भरता जो शहर की लड़कियों पर भी हाथ साफ करने चले, वो भी छोटा हाथ नहीं डाला, सीधा ब्रिगेडियर की बेटी फांसी। अब चस्के लिए हैं तो भुगतोगे भी। असफंदियार का चेहरा सुर्ख हो गया, जैसे पूरे जिस्म का खून चेहरे में सिमट गया हो। उसने अपने दोनों हाथ एक दूसरे में इतनी जोर से फंसाते जब्त किया कि बाजू की रगें उभर आईं। इंस्पेक्टर हैदर ने उसकी हालत से हिस उठाया। दूसरी बार भी सस्ती चीज पर नजर नहीं डाली, मगर तुम्हारी बदकिस्मती थी कि ऐनुल सबा तुम्हारे हाथ नहीं आई। वैसे पानी भी कभी किसी के हाथ आया है? वो उसे मजीद उकसा रहा था। बकवास बंद करो। ऐनुल सबा के बारे में अगर एक लफ्ज भी कहा तो। असफंदियार अपनी जगह से खड़े होकर उंगली उठाता गुर्राते हुए वार्न करने लगा तो इंस्पेक्टर हैदर का फलक शगाफ कहकहा गूंजा। ऐनुल सबा के बारे में तो मैं पूरा दीवान कह सकता हूँ, मगर हाय शायर नहीं हूं ना, जिसकी बंधी जुल्फ का बंदा असीर हो जाए उसे। इंस्पेक्टर हैदर का अगला लफ्ज मुंह में ही रह गया। असफंदियार ने उसका जबड़ा अपने हाथ में ले लिया। खून रंग आंखें निकालते चीखा, बीवी है वो मेरी, उसके बारे में बकवास मत करो इंस्पेक्टर, नहीं तो मैं तुम्हारे जबड़े निकाल कर रख दूंगा। इंस्पेक्टर हैदर तो इस अचानक इंकशाफ पर आलम तखय्युर में मुब्तला हो गया। उसे दानियाल और डॉक्टर शारिक की गुफ्तगू से ऐनुल सबा की मंगनी का पता चला था, इसलिए जल्द अज जल्द यहाँ पहुंचा था, मगर यहाँ तो सब हाथ से निकल गया था। असफंद यार ने झटके से उसका चेहरा छोड़ा। मुमकिन नहीं है, ऐनुल सबा तुम्हारे साथ निकाह कैसे कर सकती है एक कातिल के साथ? इंस्पेक्टर हैदर हवासों में लौटता चिल्लाया। कातिल हूं मैं, असफंद यार मजबूत लहजे में बोला तो इंस्पेक्टर हैदर को अपना गुस्सा निकालने का रास्ता मिल गया। तेरा तो बाप भी मानेगा कि तूने ही कत्ल किया है। इंस्पेक्टर हैदर ने हवलदार को आवाज लगाई और असफंदियार को टॉर्चर सेल में मुंतकिल करने का हुक्म दिया। जब एक पुलिस अहलकार की मदद से ये बात थाने के एसएचओ के पास पहुंची तो वो आधी रात को भागा भागा आया। इंस्पेक्टर हैदर कहाँ है? उसने ऑन ड्यूटी हवलदार से पूछा जो सेल की तरफ खड़ा था। सर, वो जो सरदार साहब का बेटा पकड़ा था ना, वो उसके साथ टॉर्चर सेल में है। हवलदार उसके साथ साथ जाता तेज तेज उसे सारी कहानी बता रहा था कि इंस्पेक्टर हैदर और असफंदियार के मुबैन झड़प हुई, जिस पर इंस्पेक्टर हैदर ने उसे टॉर्चर सेल मुंतकिल कर दिया। लकड़ी के दो ऊंचे से पट लगे थे जिन्हें खोलते एसएचओ अंदर दाखिल हुआ। सामने ही इंस्पेक्टर हैदर असफंदियार का जबड़ा पकड़े गुर्रा रहा था। असफंदियार की कमीज उतरी हुई थी और पूरा शरीर पसीने में शराबूर था। बाल इतने गीले थे कि माथे से चिपक रहे थे। इंस्पेक्टर हैदर एसएचओ तेजी से आगे बढ़ा और इंस्पेक्टर हैदर को पीछे घसीटा। असफंदियार के मसल्स पर बेशुमार निशानात थे जो इंस्पेक्टर हैदर की स्टिक का कमाल था। उसका गोली वाला जख्म भी ताज़ा था जिससे अब खून रिस रहा था, मगर वो ठीठों की तरह टांग पर टांग चढ़ाए बैठा था। इंस्पेक्टर हैदर ने अपनी ताकत आजमाने और असफंदियार ने जब्त आजमाने में कोई कसर ना छोड़ी थी। पानी पिलाओ इसे, एसएचओ पास खड़े हवलदार पर चीखा। उसने असफंदियार के हाथ खोले और पानी का ग्लास थमाना चाहा तो उसने हाथ उठाकर मना कर दिया। तमस्खराना निगाह इंस्पेक्टर हैदर पर डालकर टांग हिलाने लगा।
ये कोई प्रोफेशनल वे नहीं है मुलजिम को ट्रीट करने का। हैदर को अपनी डेस्क पर लाकर वो बोला, मैं अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ, मुझे पता है सच कैसे उगलवाना है। उनके मुंह से इंस्पेक्टर हैदर स्टिक मेज पर फेंकता नखवत से बोला, तफ्तीशी सेल तक ले जाने की इजाज़त थी आपको, महज शक की बुनियाद पर तशद्दुद करके जबरन जुर्म कबूल करवाना हमारा शेवा नहीं है। एसएचओ पंजाब पुलिस के तरीक़ेकार से वाकिफ़ था शायद। खबरों में भी आए दिन उनके बदतरीन तशद्दुद का जिक्र किया जा रहा होता था। जब वो मुंह खोलने को तैयार नहीं है तो कोई ना कोई तरीका तो आजमाना ही था। इंस्पेक्टर हैदर अपनी गलती तस्लीम करने पर राजी नहीं था। उसका बस चलता असफंदियार की आती जाती सांसें रोक लेता। केस की आड़ में वो उनके निकाह का गुस्सा उतार रहा था। पीएफएससी की टीम तफ्तीश कर लेगी, आपको अपनी एनर्जी वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। रात बहुत हो गई है, आपको आराम करना चाहिए। एसएचओ के कहने पर इंस्पेक्टर हैदर उसे घूरता रह गया। ये गांव में परवेज खान के किसी जानने वाले का घर था। वो ऐनुल सबा को लिए बगैर कैसे वापस जा सकते थे? तभी उनके घर ठहरना पड़ा। उनके बेटे की बाइक लेकर ही ऐनुल सबा को लेने गए थे। उनका इरादा रात ठहर कर सुबह चले जाने का था। दानियाल और उनकी सीनियर टीम का लीडर डॉक्टर शारिक के साथ सब संभाल रहे थे। ऐनुल सबा की ज़रूरत अब ख़त्म हो चुकी थी। वो तमाम सबूत उनके हवाले करने के साथ असफंदियार के खिलाफ अपने दलाइल भी दे चुकी थी। यहाँ बुलंद पहाड़ एक दूसरे के साथ जुड़े थे जिन पर घर कायम थे। ऐनुल सबा भी इन्हीं में से एक घर में थी। जिस कमरे में वो मौजूद थी वहाँ एक चारपाई थी, नीचे चटाई बिछी हुई थी जहाँ छोटे बड़े पांच बच्चे लेटे थे। ऐनुल सबा चारपाई पर बैठी अपनी चूड़ियां उतार कर कोहनी देख रही थी जो बुरी तरह छलनी थी। अम तुम्हारे दवा लगा देता है। सत्रह अठारह साल की पठानी अंदर आई। उसके हाथ में स्टील की ट्रे थी। ऐनुल सबा के पास बैठकर उसका बाजू थाम लिया। ऐनुल सबा खामोशी से उसकी कार्रवाई देखने लगी। पहले उसने कॉटन पानी में भिगोकर जख्म साफ किया, फिर सरसों के तेल में डुबोकर लगाई, उस पर पट्टी बांध दी। ऐनुल सबा को इतने बेहतरीन ट्रीटमेंट पर हंसी आ गई, मगर उसका खलूस देखकर जब्त कर गई। ऐनुल सबा चेंज कर लो। मुस्का बेगम उसके लिए एक सूट निकाल कर लाई। उनका चेहरा सपाट और आवाज़ संजीदा थी। ऐनुल सबा ने उनसे कपड़े थाम लिए। कपड़े बदलने के लिए उसे बाहर सहन के एक किनारे पर मौजूद वॉशरूम में जाना पड़ा जो इंतहाई छोटा था। ऐनुल सबा ने कपड़े तब्दील किए और मंगनी का सूट दूसरे कमरे में एक औरत के साथ बैठी मुस्का बेगम को दे आई। सादा सा खाना खाया और अच्छी सी दूध पत्ती पीकर सुकून करने को लेट गई। जिंदगी के पे दर पे हादसात ने उसे थका दिया था। गुर्बत से उसने कभी खौफ नहीं खाया था। जो कुछ है अल्लाह का दिया है और वो कादिर है उसे लेने पर भी, इससे लेने पर भी। और गरीब से कभी गरीब से कभी उसने नफ़रत नहीं की थी। वो ज़ात है जिससे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। उन्होंने जब गुर्बत की ज़िंदगी बसर की तो फिर गुर्बत वजह नफ़रत कैसे बन सकती है, मगर वो हमेशा गनी बने। गुरबा मसाकीन के सर पर दस्ते शफ़क़त रखते थे। वो सोच रही थी खुद को दीनी कहने वाले, मजहबी समझने वाले, गैरतमंद कहने वाले सरदार बदरुज़्ज़मान का सारा मजहब, सारी गैरत बेटियों और घर की औरतों पर पाबंदी तक ही मुहीत थी। जो जुल्म को रास्ता दे वो भला कैसे दीनी है, कैसे मजहबी है? जो नस्ल दौलत की बुनियाद पर तफरीक करते हों वो कहाँ के दीनी हैं? असफंदियार के बारे में वो सोचना नहीं चाहती थी। खामोशी से आंखें मूंद ली, चार कुल पढ़े और सोने की कोशिश करने लगी और फिर कोशिश करने वालों की हार कब होती है, वो भी नींद की वादी में उतरती गई। सुबह सातिक का वक्त था। यहाँ मुर्गे बहुत ज़्यादा थे। कुकड़ू की आवाज़ पर ऐनुल सबा हड़बड़ा कर उठी। उसकी चारपाई के नीचे मुर्गा घुसा हुआ था। उसके अलावा सब उठे थे। मर्द हजरात मस्जिद रवाना हो चुके थे और मुस्का बेगम और एक औरत सामने चटाई पर जाए नमाज बिछा कर रुकू की हालत में खड़ी थी। उसी वक्त वो रात वाली लड़की आई। नमाज की तरह दुपट्टा लिए उसका पुरनूर चेहरे चेहरा ऐनुल सबा को सहर ज़दा कर गया। वो बहुत हसीन थी और बोलती उससे भी ज़्यादा मीठा थी। तुम्हारे लिए जाए नमाज ला देता है, हम तुम वधू बना लो, उसने ऐनुल सबा से कहा, जो कुछ सुस्त सी पड़ी थी। सर हिलाकर चारपाई के नीचे से जूते तलाश करने लगी। नमाज पढ़कर बाहर सहन में आ गई। यहाँ सुबह का जो नज़ारा था वो शहर में कहाँ देखने को मिलता था। हम शहर वाले तो मसनूई ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हर चीज़ आर्टिफिशियल है हमारी दुनिया में। मिट्टी के चूल्हे में लकड़ियाँ डालकर वो लड़की चाय बना रही थी उनके लिए। उसने यहाँ की औरतों को बहुत नरम और मेहमान नवाज जाना था। जान छिड़कने वाली, मेहनत मजदूरी करने वाली, रिश्ते निभाने वाली वो ऐनुल सबा जैसी लड़कियों से ज़्यादा मेहनती थी। फिर यहाँ के मर्द क्यों उन पर जिंदगियाँ तंग कर देते थे? अचानक चीखने और बैन करने की आवाज़ पर ऐनुल सबा अपने ख्यालात से चौंकी। ये आवाज़ किसकी है? उसने लड़की से पूछा। वो साथ वाले घर में लड़की सवारा में आया है, उसका खावंद बड़ा जालिम है, लड़की अफसुर्दगी से बताने लगी। सवारा? ऐनुल सबा ने नासमझी से पूछा। जब दो खानदानों में झगड़ा या खून खराबा हो जाए तो सुलह के लिए जिरगा लड़की दे देता है। वो मजीद लकड़ियाँ चूल्हे में डालने लगी। लड़की दे देती है मतलब? ऐनुल सबा समझी नहीं। लड़की का दुश्मन के घर शादी कर देता है, वो अब सरसरी अंदाज में बता रही थी। मगर खून खराबा होता क्यों है? उसने पास पड़ी लकड़ी की चौकी पर बैठते पूछा। यहाँ गैरत का नाम लेकर खानदान का खानदान मर जाता है हमारे इधर। लड़की ने पिछली तरफ इशारा किया। बड़ी माई रहता है, उसके सात बेटे मर गए और दुश्मनी बड़े बेटे की मंगनी तोड़ने पर हुई थी। सगे भाइयों के दरमियान जंग था और दोनों खानदानों में बस यही बची। ऐनुल सबा साकित से उसकी गुफ्तगू सुन रही थी। क्या ये दौरे जहालत था या अरब में इस्लाम के दाखिल से कबल का वक्त, जहाँ छोटी छोटी बातों पर बड़े बड़े ख़ानदान तबाह हो जाते थे, महीनों जंगें चलती थी। ऐनुल सबा चाय पी रही थी जब परवेज़ खान अंदर दाखिल हुए। ऐनुल सबा अपने भाई और मामा को बुलाकर लाओ, हम निकलने वाले हैं। उमर अभी तक यहीं था। ऐनुल सबा ने तो उसे हवेली में देखा ही नहीं था। इतने में उमर ट्रैवलिंग बैग लिए बाहर आया। उसके पीछे चादर में मुस्का बेगम थी। ऐनुल सबा उन सबसे मिलकर निकल गई। गाड़ी में बैठने से पहले उसने पहाड़ पर चढ़कर एक अलविदाई नज़र पूरे गांव पर डाली। सूरज नीले साफ शफाफ आसमान से फूट रहा था। ऐनुल सबा के चेहरे की सलामी लेने लगा। एक होक सी उसके दिल में उठी, एक बेनाम सी उदासी, कोई चीज़ उसे पुकार रही थी। उसे लगा कुछ है जो उसे जकड़ रहा है। ऐनुल सबा के कदमों में बैठा बैन कर रहा है, एड़ियां रगड़ रहा है। You are the most beautiful girl I have ever seen. उसे लगा आसमान झुक कर उसके कानों में सरगोशी कर रहा है। ये बादल उस शख्स की गहरी आंखें हैं। उसे लगा मालाकंड के करीब वाकिया ये गांव उससे नाराज हो रहा है। वो कुछ वक्त के लिए यहाँ आई थी, मगर यहाँ का शिराजा बिखेर कर जा रही थी। वो यूं रूठा रहे मुझसे मंजूर है, लेकिन यारों उसे समझाओ मेरा शहर ना छोड़े। सर, हमें जंगल में तो कुछ नहीं मिला, मगर पहाड़ के नीचे एक लकड़ी का हट बना था, उसमें तोड़ फोड़ की हुई थी किसी ने। वहां खून भी जमा पड़ा था। हवलदार रिपोर्ट दे रहा था। इसका हमारे केस से क्या ताल्लुक? हमें तो शिबी को ढूंढना है, टीम लीडर बोला। शिबी को गायब भी तो किया जा सकता है। हमें ये खबर असफंदियार को देनी चाहिए, दानियाल फौरन बोला। वो सब थाने में एसएचओ की मेज़ के पास मौजूद तीन कुर्सियों पर बैठे थे। जब इंस्पेक्टर हैदर दूर बेंच पर बैठा चाय से लुत्फ अंदोज हो रहा था, जल्दी से उठकर आया। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है, उसके अचानक सख्ती से कहने पर वो सब मुतवज्जा हुए। क्यों? दानियाल तीखे कमान आईब्रो उठाता बोला। वो अलग केस है, उससे इस बात की खबर नहीं लगनी चाहिए कि हम शिबी को तलाश कर रहे हैं, हैदर ने कहा। बट वाई? दानियाल चटखा। मुझे लगता है हमें असफंदियार को बताना चाहिए सर। अगर वो शिबी रोज पहाड़ पर आता था तो मुमकिन है वो वहीं कहीं आसपास रहता होगा। टीम लीडर भी दानियाल के हक में था। तुम जाकर पूछो। उन्होंने टीम लीडर को इजाज़त दी। इंस्पेक्टर हैदर ने गुस्से से शीशे का कप मेज पर पटका। सबने हैरत से उसका बिगड़ा मूड देखा। Everything is all right inspector Haider? Daniyal ने तंजिया मुस्कुराहट से जाते पूछा। डॉक्टर शारिक उन दोनों के तासुरात देखने लगे। इंस्पेक्टर हैदर ने खुशमगी नजरों से उसे घूरा और रूम से निकल गया। दानियाल भी टीम लीडर के साथ सेल में दाखिल हुआ, जहां असफंदियार सीमेंट के चबूतरे पर लेटा था। बाजू वैसे ही आंखों पर रखा था।
Mister Asfandyar Khan, team leader cell में पड़ी होकर बैठ गया। असफंदयार टांगे नीचे लटका कर दीवार से टेक लगाकर बैठा तो दानियाल उसके साथ ही कुछ फासले पर मौजूद निशिस्त पर बराजमान हो गया। हमें अभी एक अफसोसनाक खबर मिली है। Don't know तुम्हारे लिए शॉकिंग है कि नहीं, मगर तुम्हें बताना ज़रूरी है ताकि तुम अपनी बेवकूफ़ी का दामन छोड़कर हमारे साथ ताउन करो। टीम लीडर ने तमहीद बांधी। असफंदियार खामोशी से संजीदा सूरत लिए उसे देख रहा था। उसके माथे पर नील सा पड़ा हुआ था। कुर्ते के ऊपरी बटन खुले थे। दानियाल के इशारा करने पर टीम लीडर फिर कहने लगा, पहाड़ के नीचे एक लकड़ी का हट बना हुआ है। कल रात चंद पुलिस अहलकार ने वहां की तलाशी ली, वहां कोई नहीं था और कमरे की हालत बता रही थी कि वहां तोड़ फोड़ की गई है और ज़मीन भी खून आलूद थी। यकीनन वहां मौजूद शख्स के साथ कोई अफसोसनाक सानहा पेश आया है। वो जैसे जैसे बोल रहा था असफंदियार को पसीने आते जा रहे थे और आंखों की पुतलियां फैल गई थीं। वो वहां तो शबान था। अपने पसीने से तर चेहरे को पोंछता वो हकला कर बोला। टीम लीडर ने टीम लीडर ने दानियाल को देखा। कौन कौन शबान? असफंदियार की नजरें एक रई गैर मरई नुक्ते पर जमी थी, फिर नफी में सर हिलाते बाहर की जानिब भागने लगा। दानियाल और टीम लीडर ने बामुश्किल उसे काबू किया, वो फिर भी उनसे छूट रहा था। हवलदार ने तेजी से सेल को लॉक किया। असफंदियार ढीला पड़ गया। तुम्हें हम कल से समझा रहे हैं, मगर तुम बेकसूर हो। अगर तुम बेकसूर हो तो हम खुद तुम्हारी ढाल बनेंगे। तुम बस असल मुजरिम का बता दो, मगर तुम कानून को अपने हाथों में लेने पर तुले हो। दानियाल ने उसे शिकस्त खुर्दा सा निढाल होकर चबूतरे पर गिरने के अंदाज में बैठते देखकर सख्त लहजे में कहा, उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, वो बीमार है। वो जैसे अपने आप से बोला, उसकी आंखों में नमी थी। कौन शाबान? टीम लीडर उसे कमजोर पड़ता देखकर शाने पर हाथ रखकर हमदर्दाना अंदाज में बोला, शिबी, जिसकी तलाश में तुम लोग यहाँ तक आए हो। असफंदियार ने आराम से उसका हाथ झटका। तुम्हें क्या लगता है उसके साथ कुछ हुआ है या वो वाकई ही मेंटल है, खुद अपने आप को नुकसान पहुंचाया है? दानियाल ने पूछा। उसकी रिहाइश का मेरे सिवा किसी को नहीं पता था। असफंदियार अब सपाट से चेहरे के साथ उसे सब बता रहा था। कोई दुश्मन? टीम लीडर ने पूछा। कोई एक हो तो बताऊं। सारी जिंदगी दुश्मनियां निभाते गुजरी है, मगर शबान के मामले में मैं कुछ नहीं कह सकता। वो इंतहाई परेशान दिखाई दे रहा था। अब तुम हमें कुछ बताओगे तो ही हम शिबी को ढूंढने में तुम्हारी मदद करेंगे। टीम लीडर ने फिर उससे ताउन की अपील की। क्या बताऊं? असफंदियार इतनी जोर से धाड़ा कि वो भी कुछ देर को सहम गया। उसको तुम लोग ढूंढोगे मगर मेरी मदद नहीं होगी, ये ये तुम लोगों की खुद की ज़रूरत है। असफंदियार खामोश हो गया। उसके बाद उन्होंने दो तीन मजीद सवाल किए मगर वो ना बोला। दानियाल और टीम लीडर अपना टूल बॉक्स लेकर जाए वकुआ पर पहुंच गए थे।
ऐनुल सबा लाहौर वापस आ गई थी। आज उसे दूसरा दिन था यहाँ आए हुए। उसे शबान के मुतलिक दानियाल ने खबर कर दी थी और बताया था कि सरदार बदरुज़्ज़मान ने थाने आकर खूब हंगामा भी किया था। उनके जिरगे के मशीरान भी हाजिर हुए थे। एड़ी चोटी का जोर लगाया था उन्होंने असफंदियार को रहा करवाने के लिए, मगर अब बात कानून की गिरफ्त में आ चुकी थी। उनका सिस्टम बेकार हो चुका था। पुलिस शबान को आसपास जंगल और दूसरे गांव में तलाश कर रही थी। इसके अलावा कमरे से पैरों के निशानात भी मिले थे दानियाल लोगों को। आज असफंदियार को लेकर वो पीएफएस से पहुंचने वाले थे। ऐनुल सबा ने अगले दिन ही ज्वाइन कर लिया था और नए पुलिस अफसरान का ट्रेनिंग सेशन भी उसके जिम्मे लग चुका था। वो मॉक क्राइम सीन एरिया में उनको तरगीब दे रही थी जब एनी उसके पास आई। दानियाल और सर शारिक आ गए हैं, उनके साथ एक हैंडसम सा बंदा भी है। इतना अफसोस हो रहा था मुझे उस बंदे को देखकर, लग ही नहीं रहा था कि इतना डिसेंट और मेच्योर दिखने वाला बंदा किसी का कत्ल भी कर सकता है। एनी अपनी राय दे रही थी। नोटपैड पकड़े ऐनुल सबा के हाथ एक ही जगह मुंजमिद होकर रह गए थे। कहाँ लेकर गई हैं उसको? ऐनुल सबा ने पूछा। पॉलीग्राफ टेस्ट के लिए अभी सीनियर टीम लेकर गई है उससे। डीएनए के लिए सर ताहिर को इन्फॉर्म करने जा रही हूँ मैं। ये केस अब मजीद ना लटके बस। अच्छा मैं जा रही हूँ। एनी उसकी पीठ पर थप लगाती निकल गई। दानियाल लेबोरेटरी से निकल रहा था जब सामने से ऐनुल सबा को आता देखा। हाय, मुस्कुराकर कहा। ऐनुल सबा ने भी होंठ फैलाए। कहाँ जा रही हो? उसने ऐनुल सबा से पूछा। कुछ सैंपल्स है डीएनए डिपार्टमेंट में जमा करवाने जा रही हूँ, ऐनुल सबा कहकर आगे बढ़ गई। दानियाल भी उसके साथ चलने लगा। असफंदियार का डीएनए टेस्ट हो गया? ऐनुल सबा ने पूछा। हाँ, मगर रिपोर्ट अभी तक नहीं आई और जो बायोलॉजिकल शवाहिद हमें जाए वकुआ से मिले थे उनकी रिपोर्ट के जेनेटिक कोड से जो मालूमात फराहम हुई है मुझे लगता है वो असफंदियार के जेनेटिक कोड से मैच करेगी। डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड हर जिंदा जिस्म से हासिल किया जा सकता है। खुलिये के दरमियान न्यूक्लियस होता है जिसके अंदर से डीएनए हासिल किया जाता है। इंसानी जिस्म के हर खुलिये के न्यूक्लियस से मिलने वाला डीएनए एक जैसा होता है। हर इंसान का डीएनए दूसरे से मुख्तलिफ होता है। क्यों, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? ऐनुल सबा ने नासमझी से पूछा। हमारे पास दो डीएनए रिपोर्ट्स हैं, उनमें से एक मुलजिम के गोरे रंग, भूरे बालों और भूरी आंखों की निशानदही करते हैं और असफंदियार ऐसा ही दिखता है। दानियाल बहुत तेज जा रहा था मगर ऐनुल सबा ने उसे रोक दिया। तुमने शबान की तस्वीर देखी है? ऐनुल सबा ने पूछा। हाँ, मगर वो भी अपने भाई जैसा दिखता है। ऐनुल सबा के लहजे में कुछ अजीब सा था। असफंदियार के डीएनए की रिपोर्ट और सस्पेक्ट वन की रिपोर्ट के जेनेटिक कोड्स की तकाबुली जांच से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनमें कोई खूनी रिश्ता है कि नहीं। तुमने अच्छा आइडिया दिया। दानियाल सही कह रहा था। अगर ऐसा था तो उनका एक मुलजिम तो कंफर्म हो जाना था। शिबी का कुछ पता चला? कहाँ गायब हो गया वो? ऐनुल सबा ने साथ चलते दानियाल की जानिब देखा जो लैब कोट की आस्तीनें फोल्ड कर रहा था। हाँ, सच याद दिला दिया तुमने। वहां हट से मिलने वाले कॉटेजेस भी वहाँ हट से मिलने वाले कार्ट्रिजेस भी देने हैं firearm and tool marks unit में। उसे अचानक याद आया, तुम्हें याद है दानियल पीएफएसए की वैन पर जो हमला हुआ था वो क्लाशनिकोव से नहीं किया गया था? वहां से मिलने वाले कार्ट्रिजेस केस किसी और राइफल के थे और सरशारी की कार की कार पर सिर्फ एक फायर हुआ था और फायर आर्म की रिपोर्ट के मुताबिक वो क्लाशनिकोव से किया गया था, यानी एक वक्त में दो मुख्तलिफ लोगों ने हमले किए थे या करवाए थे। नहीं? उसने आखिर में दानियाल की राय जानने की कोशिश की। ये भी हो सकता है कि हमला करने वाले एक हो मगर असलहा मुख्तलिफ। दानियाल ने एक और सोच निकाली, मगर असफंदियार के आदमी क्लाशनिकोव ही इस्तेमाल करते हैं, फिर ये हमला किसी और ने तो नहीं करवाया? दानियाल रुक गया। ऐनुल सबा जो अपनी रफ्तार से चलकर आगे निकल गई थी, वापस मुड़कर उसे देखा। मुझे क्यों लग रहा है ऐनुल सबा तुम असफंद यार को डिफेंड कर रही हो? उसने कमान आईब्रो उठाते कहा। ओ कम ऑन दानियाल, मैं जस्ट एक्सेप्शन सामने रख रही थी। ऐनुल सबा लापरवाही से बोली। होप सो ऐसा ही हो। वो फिर चलने लगा। ऐसा ही है, ऐनुल सबा अपनी बात पर जोर देकर बोली। कमरे में खूब अंधेरा था, सिर्फ उसके सर पर रोशनी कायम थी, वो भी पीले बल्ब की। सफ़ेद बनियान में उसके भारी मसल्स नुमाया थे। एक हाथ में फ़ोन था जिसे उसने कान को लगा रखा था, दूसरा हाथ लंबा करके खिड़की के पास जमा रखा था। करना क्या है? मार दो, वैसे ही जिंदों में तो रहा नहीं है बेचारा। मार दोगे तो महफूज हो जाओगे, वरना अगर ये पीएफएसए के इन्वेस्टिगेटर्स के हाथ लग गया तो तुम, तुम्हारे खानदान का नाम और सबसे अहम तुम्हारा इकलौता सपूत सूली पर लटक जाएंगे। इक्तदार तो जाएगा जाएगा, जान और इज्जत भी। पर इसरार खामोशी। शू, उसने खिड़की के परचम में हाथ का जहाज उड़ाया। देखो इंस्पेक्टर हैदर, ये लड़का अगर पकड़ा गया तो मेरा बेटा जाएगा सीधा अंदर, और अगर वो अंदर जाएगा तो मुझे होगा दुख, और दुख जब होता है तो सदमा लग जाता है, और सदमे में इंसान कुछ भी कर सकता है। ये भी बता सकता है कि उसके जुर्म में कौन कौन शरीक था। तुम समझ रहे हो ना? खैर शातिर तो तुम अव्वल रोज से थे, मुकाबिल ने तमस्खराना अंदाज में कहा तो इंस्पेक्टर हैदर का बुलंद बांग कहकहा गूंजा। अपने पैर पर कौन कुल्हाड़ी मारता है अलियास साहब? हम तो हर किस्सा साथ साथ दफनाते आए हैं, आप बेफिक्र रहें, बंदे पर भरोसा रखें और मेरा मुखलिसाना मशवरा माने। उसे छोड़ना अपने सर पर मौत की तलवार लटकाने के मुतरादिफ है। वो उन्हें आगाह कर रहा था आने वाले खतरे से। हम्म दूसरी जानिब वो उसके मशवरे पर अमल करने को तैयार हो गए थे। अगर ऐनुल सबा असफंदियार को जेल ना भिजवाती, उसके खिलाफ पुलिस को सबूत ना फराहम करती तो दुश्मन शिबी को अगवा ना करते, उसका कत्ल ना होता। सब ऐनुल वजह ऐनुल सबा की वजह से हो रहा है।
सब ऐनुल सबा की वजह से हो रहा है। भला ऐसी लड़की को कौन शख्स अपने निकाह में रखेगा? जी, जी, मुझे तुम पर तरस आ रहा है ऐनुल सबा। वो अपने मंसूबे पर खुद ही खुश हो रहा था। इंस्पेक्टर हैदर तो शिबी को जानता भी नहीं। अब मेरे कहने पर अलियास साहब किसी को कत्ल करवाते हैं तो मेरा क्या जाता है? वो अपने आप को हर इल्ज़ाम से बरी ज़िम्मा करते बोला। दूसरी जानिब अलियास साहब अपने फार्म हाउस के लॉन में इधर से उधर चक्कर लगा रहे थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि ये केस किस तरह हैंडल किया जाए। माल और औलाद फितना बन गए थे उनके लिए। औलाद भी बचानी थी और ओहदा भी। हेलो डैड, उन्होंने कॉल मिलाई। दूसरी जानिब से बेफिक्र सी आवाज़ आई। इस वीक वापस मत आओ, शारजा अपने मामू के पास चले जाओ। उन्होंने संजीदा और बारोब अंदाज में हुक्म सादिर किया। बट वाई डैड? दूसरी जानिब वो नागवारी से दरियाफ्त करने लगा। मेरे बाप मत बनो, जितना कहा है उतना करो। उन्होंने डपट कर फोन बंद कर दिया। सर, उस लड़के का क्या करना है? सफ़ेद कॉटन के कुर्ते पर उन्होंने ब्लैक जैकेट पहन रखी थी। गले में एक लंबी सी सोने की चेन थी। दाएं हाथ की दो उंगलियों में सोने की अंगूठियां थीं। उनका गार्ड यूनिफॉर्म में था। मरा नहीं अभी तक? वो झुंझुला कर बोले। सर, गोली पेट में लगी है, हो सकता है कुछ घंटों में मर जाए। अगर आप हुक्म करें तो। नहीं, अभी नहीं, पड़े रहने दो उसे, खुद ही मर मरा जाएगा। बहुत बार मुखालिफ सियासी पार्टी के बंदे कत्ल करवाए थे उन्होंने और कई सहाफ़ी भी उनकी तंजीम की सफ़ाकियत का निशाना बन चुके थे, मगर ये अब इतने राजदाराना अंदाज में होता था कि उन्हें कभी खौफ महसूस नहीं हुआ था। मगर आज इंस्पेक्टर हैदर उनके राज में शरीक हो चुका था। फिलहाल वो उसके हाथ कोई मौका नहीं लगने देना चाहते थे। इंस्पेक्टर हैदर की रिकॉर्डिंग भी महफूज कर ली थी कि आने वाले वक्त में उन्हें इंस्पेक्टर हैदर से बहुत काम पड़ने वाले थे। उसके हाथों ब्लैकमेल होने से अच्छा था वो उससे औकात पर रख दे। असफंदियार को एक दिन से ज़्यादा हो चुका था पुलिस कस्टडी में। ऐनुल सबा ने डिस्पोजेबल चाय का कप मेज़ पर रखा। दानियाल भी चाय से लुत्फ अंदोज हो रहा था। हाँ, बल्कि दूसरा दिन भी मुकम्मल हो गया है, दानियाल ने उसकी जानिब देखते जवाब दिया। तो इंस्पेक्टर हैदर ने मजिस्ट्रेट से इजाज़तनामा साइन करवाया। सीआरपी के सेक्शन 167 के तहत पुलिस मजिस्ट्रेट से मुलजिम को अपनी कस्टडी में रखने की इजाज़त लेती है, अगर 24 घंटे के दरमियान तफ्तीश मुकम्मल ना हो सके तो। अब ये मजिस्ट्रेट पर और केस की मौजूदा सूरत हाल पर मुनहसिर करता है कि मजिस्ट्रेट कितने दिन का इजाज़तनामा साइन करता है। अमूमन पंद्रह दिन से ज़्यादा की इजाज़त नहीं मिलती। दानियाल ने उसके सवाल के जवाब में कंधे उचकाए, मतलब उससे मालूम नहीं था। क्या मतलब रिपोर्ट्स आने तक वो पुलिस कस्टडी में रहेगा? ऐनुल सबा के माथे पर बल पड़े। फॉर गॉड सेक ऐनुल सबा, अभी मैं रेस्ट के लिए कंटीन आया हूँ तुम्हारे साथ अपनी टीम की डिस्कशन सुनकर, और अब फिर तुम भी वही केस लेकर बैठ गई हो। सीनियर टीम देख रही है ना, तुम क्यों इतनी बेचैन हो रही हो? दानियाल के अंदाज में नागवारी थी। ऐनुल सबा ने गुस्से से उससे घूरा।
मैं बेशक इस केस का हिस्सा नहीं रही, मगर ये मत भूलो ये केस यहाँ तक मेरी वजह से पहुँचा है। मैंने इस केस को हल करने के लिए अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया। तुम जानते हो बाबा मुझसे कितना नाराज़ हैं। मुस्का आंटी ने तो रूम से निकलना बंद कर दिया है। एनल सबा जज्बाती होने लगी। ये सब तुम्हारी अपनी चॉइस थी। मैंने कहा था अगर तुम कहती हो तो मैं अपनी टीम से डिस्कस कर लेता हूँ कि असफंद यार ही वो बंदा है जिसके नंबर से मलिहा को हादसे वाले दिन कॉल आई थी और मलिहा की लॉकर चेन भी उसके पास से मिली है, मगर तुमने मना कर दिया। तुमने इस केस को खुद अपने हाथों में लिया था, अब तुम हमें ब्लेम नहीं कर सकती। दानियाल पहली मर्तबा उससे दुरुस्तगी से मुखातिब थे। ऐनुल सबा उसका बदला बदला रूप देख रही थी। ठीक है, मेरा तरीका प्रोफेशनल नहीं था, मैं मानती हूँ, मगर इंस्पेक्टर हैदर की गद्दारी और असफंदियार की चालाकी को मलहूज़ खातिर रखते मुझे ये तरीका अपनाना पड़ा। और जब डॉक्टर शारिक को, सीनियर टीम को कोई मसला नहीं हुआ तो तुम क्यों इतना बोल रहे हो? ऐनुल सबा भी गुस्से में आ चुकी थी। तुम अपने रवैये पर गौर करो तो शायद मुझसे ये सवाल ना करना पड़े। दानियाल ने खाली डिस्पोजेबल कप मरोड़ा और उठकर डस्टबिन में उछाल दिया। ऐनुल सबा की जानिब एक नज़र उछाली और कैंटीन से निकल गया। ऐनुल सबा उसके पीछे लपकी, बाजू पकड़ कर रोका। तुम बताओ क्या हुआ है मेरे रवैये को? ऐनुल सबा ने उसकी जानिब देखते पूछा। तुम्हारा असफंद नामा ही खत्म नहीं होता, तुम्हारा असफंद नामा ही खत्म नहीं हो रहा। दानियाल ने मुंह के ज़ाविये बिगाड़ते कहा। ओ गॉड! ऐनुल सबा ने अपना सर थाम लिया। तुम तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, जाकर अपना काम करो। ऐनुल सबा वापस कंटीन की जानिब चल दी। दानी ने गहरी सांस लेते उसकी पुश्त पर नजर जमाई। गुजर तो जाएगी तेरे बगैर भी, लेकिन बहुत उदास, बहुत बेकरार गुजरेगी। So listeners, this was the end of this episode.
Listeners, don't forget to like, comment, share and subscribe my channel and also press the bell icon for latest novels and episodes. Thank you.